आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किस में ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी-फ्टी इंडेक्स में 1-1-2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद 1-1-1-2020 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था लोगडाउन में जब लोईस्ट प्राइस थी तभी 23rd मार्च को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था और अभी शेर प्राइस है और इंडेक्स है अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए एक लंबी अउदी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए दो जब मार्केट में बड़ा फोल आता है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले तीन जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले चार हमारा शेर अपने सेक्टर का टॉप शेर होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये शेर निफ्टी से बेटर है या नहीं यानि कि पहले तीन पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1-1-2014 को एक लाग रुपे इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए एक लाग रुपे हो गए मार्च में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करंट शेर इन्वेस्टमेंट की वेल्यू है 1-1-2014 के दिन एक लाग रुपे निफ्टी-50 शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन वह 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में उस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और अभी की वेल्यू है 1st point में निफ्टी जीत गया 2nd point में निफ्टी जीत गया 3rd point में निफ्टी जीत गया एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये शेर और निफ्टी का इंडेक्स जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी वेल्यू कहां पहुँचेगी 2020 में किसका परफॉर्मंस बेटर रहा ये शेर का या निफ्टी का ये है पिछले एक महीने का रिटर ये है दो महीने का रिटर ये है तीन महीने का रिटर ये है छे महीने का रिटर और ये है पिछले नव महीने का रिटर ये है पिछले नव महीने का रिटर ये है पिछले नव महीने का रिटर ये है पिछले नव मह